Maharashtra में कुर्सी के लिए बीजेपी और शिव सेना में खींचतान जारी है। बीजेपी दावा कर रही है कि वो सरकार बनाने के लिए आश्वस्त है और शिव सेना को डिप्टी सीएम और मंत्रिमंडल में शिव सेना विधायकों को सम्मानजनक जगह देना चाहती है, लेकिन शिव सेना अभी भी फिफ्टी फिफ्टी वाले फॉर्मूले पर अड़ी हुई है। महाराष्ट्र में तेजी से बदलते सियासी समीकरण में किसका पलड़ा भारी होगा, गो न्यूज संवाददाता Anjali Ojha बता रही हैं।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के परिणाम आए हुए बारह दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक महाराष्ट्र में सरकार नहीं बन पाई है। भारतीय जनता पार्टी और सहयोगी दल शिव सेना के बीच में पावर शेयरिंग को लेकर के समझौता नहीं हो पा रहा है। लेकिन वहीं पे भाजपा के सूत्रों का कहना है कि उन्हें पूरा विश्वास है कि जल्दी ही वहां पे भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने का दावा करेगी। हालांकि भाजपा ने अभी तक ये साफ नहीं किया है कि क्या शिव सेना से समझौता हो गया है, क्या उनकी शर्तें मानी गई है या शिव सेना ने भारतीय जनता पार्टी की शर्तें मान ली। जहाँ पे शिव सेना का की मांग है कि ढाई ढाई साल तक दोनों दलों के मुख्यमंत्री रहने चाहिए बारी बारी से, वहीं पे भारतीय जनता पार्टी ने शिव सेना को जो ऑफर किया है वो है एक डिप्टी चीफ मिनिस्टर यानी कि उप मुख्यमंत्री का पद और साथ ही मंत्रिमंडल में चालीस प्रतिशत सीटें यानी कि चालीस प्रतिशत मंत्री शिव सेना के होंगे मंत्रिमंडल में। लेकिन शिव सेना अपनी मांग पे अड़ी हुई है कि पावर शेयरिंग बराबर होनी चाहिए, फिफ्टी फिफ्टी का फॉर्मूला होना चाहिए। विधानसभा चुनावों के पहले भी शिव सेना बराबर संख्या की सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन फिर समझौता हो गया था दोनों दलों के बीच में। शिव सेना ने कुछ कम सीटों पर चुनाव लड़ा था। अभी भी भारतीय जनता पार्टी के पास एक सौ पाँच विधायक हैं, वहीं पर शिव सेना के पास छप्पन विधायक हैं। जहां पर नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के पास चौवन विधायक हैं, वहीं पे कांग्रेस के पास चौवालीस विधायक हैं महाराष्ट्र में। जहां पर अटकलें लग रही हैं कि क्या शिव सेना नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के सहयोग के साथ सरकार बना सकती है। वहीं पे एन सी पी के चीफ शरद पवार ने कहा है कि वो विपक्ष में बैठने को तैयार हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को पूरी तरह से कॉन्फिडेंस है कि जल्दी ही एक समझौते पर अपने अलाई के साथ वो पहुंच जाएगी, लेकिन किस प्रकार का समझौता होगा ये देखना बाकी है। Anjali Ojha, Go News.